Brought to you by Biz Analyst by Khatabook.
अब ऐसा भी नहीं है कि धार्मिक विवाद सिर्फ महाराष्ट्र तक महदूद हैं, देश के दूसरे हिस्सों में भी इस तरह की गतिविधि चल रही है। ये ऐसा विषय हो गया है जिससे आज की तारीख में देश का कोई भी कोना छूटा नहीं है। बीते 2 अप्रैल से शुरू हुई सांप्रदायिक घटनाओं ने खबरों को देखने और दिखाने का तरीका और नजरिया बदल दिया है। खबरों में वही सब है जो ज्यादा से ज्यादा तनाव बढ़ा सके, दूसरे धर्म को नीचा दिखा सके। अब ये सवाल लाजमी है कि धर्म आखिर कहा किसे जाए। धर्म संस्कृत भाषा का शब्द है और ध्र धातु से बना है, जिसका मतलब होता है धारण करने योग्य। हम कहते भी हैं धार्यते इति धर्म, अर्थात जो धारण किया जाए वही धर्म है, ना कि वो जो अपना धर्म दूसरों पर थोपते हैं या फिर दूसरे धर्म का डर दिखाकर अनजाने खतरों की बात करते हैं। आजकल ये चलन जोरों पर है। उत्तर प्रदेश के उन्नाव से भाजपा के सांसद हैं Sakshi Maharaj. अक्सर अपने विवादित बयानों की वजह से चर्चा में बने रहते हैं। अब की बयान नहीं दिया बल्कि फेसबुक पोस्ट उन्होंने लिखा है। क्या लिखा है हम आपको पढ़कर सुनाते हैं, स्क्रीन पर दिखेगा भी। Sakshi Maharaj लिखते हैं कि आपके गली मोहल्ले या आपके घर पर अचानक से ये भीड़ आ जाए तो इससे बचने का कुछ उपाय है आपके पास? अगर नहीं है तो कर लीजिए, पुलिस बचाने नहीं आएगी बल्कि खुद बचाने के लिए किसी दड़बे में छिप जाएगी। जब ये लोग जिहाद करके वापस चले जाएंगे तब पुलिस डंडा ठोकने आ जाएगी और कुछ दिनों बाद मामला जांच कमेटी में जाकर खत्म हो जाएगा। ऐसे मेहमानों के लिए कोल्ड ड्रिंक की एक दो पेटी, कुछ ओरिजिनल वाली तीर कमान हर घर में होनी चाहिए। ये संदेश किसी एक प्रदेश के लिए नहीं, सारे देश के लिए है। जय श्री राम। पुलिस बचाने नहीं आएगी, कोल्ड ड्रिंक की बोतल रखिए, तीर कमान हर घर में होनी चाहिए। बच्चों के हाथ में किताब और युवाओं के हाथ रोजगार की जगह इन शब्दों ने ले ली है। ये बोल माननीय सांसद जी के हैं, जिन्हें चुनकर आम जनता ने लोकसभा भेजा है। इनका काम जनता की आवाज मजबूत करना और कानून बनाने में भागीदारी रखना है। अब Sakshi Maharaj की बातों से तीन सवाल उठते हैं। पहला, क्या Sakshi Maharaj का उत्तर प्रदेश की पुलिस पर एतबार नहीं है? दूसरा ये कि जिम्मेदार पद पर बैठा व्यक्ति इस तरह की भड़काऊ बातें कैसे कर सकता है? और तीसरा ये कि अगर किसी सामान्य व्यक्ति ने ऐसी बात कही होती तो क्या कानून के नुमाइंदे उसके दरवाजे पर नहीं होते? तीनों सवालों के जवाब के तौर पर कहने के लिए हमारे पास कुछ नहीं है, क्योंकि ऐसा पहली बार नहीं है जब Sakshi Maharaj ने ऐसा कोई बयान दिया हो। किसानों को खालिस्तानी कहना हो, हिंदू महिलाएं चार बच्चे पैदा करें, अजान पर विवादित बोल, Sakshi Maharaj के श्रीमुख से ऐसे बयानों की लंबी कतार है। इसी तरह के बयानों के चलते Sakshi Maharaj लगातार विपक्षियों के निशाने पर रहते हैं, फिलवक्त भी हैं। समाजवादी पार्टी की ये प्रतिक्रिया देखिए।
जब भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी महाराज का एक महीना पूरा हुआ है, तो एक महीने का जब आप आकलन करेंगे तो यही आया है कि इस एक महीने में गाजीपुर से लेके गाजियाबाद, चाहे वो जौनपुर रहा हो, चाहे इलाहाबाद रहा हो, अभी कल मेरठ में आपने देखा होगा किस तरह से नृशंस हत्याएं की जा रही हैं। तो पूरे उत्तर प्रदेश में जो अपराधियों का मनोबल है, योगी आदित्यनाथ जी की सरकार के दोबारा सत्तासीन होने में और अपराधियों का मनोबल बढ़ा है, चूंकि ज्यादातर अपराधियों को सत्ताई संरक्षण प्राप्त है। और जब सरकार का ही, सरकार के पक्ष का ही भारतीय जनता पार्टी का एक सांसद इस तरह का बयान दे रहा हो कि लोग अपने घरों में हथियार रखें, पुलिस पे भरोसा नहीं है, तो जब योगी आदित्यनाथ जी, मुख्यमंत्री जी ये बताएं कि जब उनके सांसद को ही उत्तर प्रदेश के पुलिस पर भरोसा नहीं है तो आम जनमानस कैसे भरोसा करे और कैसे यह महसूस करे कि हम सुरक्षित समाज में और सुरक्षित लोकतंत्र में जी रहे हैं। तो मुख्यमंत्री जी से समाजवादी पार्टी की यह अपील होगी कि सर्वप्रथम तो आप अपने स्वजाति लोगों को जो सबसे ज्यादा उदंडता और उन्माद फैला रहे हैं, उन लोगों पे आप निष्पक्षता के आधार पर जब फैसले लेंगे तब ये सुनिश्चित हो पाएगा कि उत्तर प्रदेश में सुरक्षित कानून व्यवस्था है।
विपक्षियों के आक्षेप से इतर सवाल कानून के इकबाल का है, और जब कोई सत्ताधारी पार्टी का सांसद ही ये कह दे कि पुलिस नहीं आने वाली तो फिर कैसा कानून और काहे का इकबाल बचेगा। एक बयान भोपाल की भाजपा सांसद प्रज्ञा ठाकुर ने भी दे दिया है, वो भी इसी श्रेणी का है। पहले आप सुनिए और फिर खबर को आगे बढ़ाते हैं।
हिंदुओं की लड़कियों को उठा करके ले जाना, उनको बरगला करके ले जाना, बाकी मतांतरण करवा देना, उनका चोरी छुपे शादी करवा देना, भगा लेना, और पूरा समाज साथ में दे रहा है। हम मंदिर की बात करते हैं, वो हमारे ऊपर आक्रमण करते हैं। हम अपना शोभा यात्रा निकालते हैं, हम अपना भजन पूजन करते हैं, वो हमारे ऊपर आक्रमण करते हैं। स्वतंत्र भारत में उनके लिए एक देश बन गया है ना, धर्म के आधार पर। जाइए, रहिए वहां, पर ये देश सनातनी है, सनातनी रहेगा। हिंदुओं को पूजा पाठ करने का स्वतंत्रता से अधिकार है और रहेगा, और इसके लिए हम कुछ भी कर सकते हैं, डट के खड़े हो सकते हैं और हर प्रकार की कार्रवाई करने के लिए तैयार हैं।
एक सांसद मुसलमानों से लड़ने के लिए तीर कमान रखने की बात कर रहे हैं, दूसरी सांसद sadhvi Pragya मुसलमानों को पाकिस्तान भेजने की वकालत कर रही हैं। वो कहती हैं कि ये देश सनातनियों का है, बेशक है, अनंत काल तक रहेगा भी, मगर ये देश उतना ही हर उस नागरिक का भी है जिनको देश का संविधान संरक्षण देता है। इनमें सनातनी भी हैं और वो भी जो किसी दूसरी धर्म परंपरा से आते हैं, दूसरे धर्म को मानते हैं। हिंदुस्तान की माटी में सह अस्तित्व की भावना ही है जिसकी सालों से बाकी मुल्कों में मिसाल दी जाती रही है। रही बात सनातन धर्म की, तो संस्कृत का श्लोक है, ध्यान से सुनिएगा। तर्क विहीनो वैद्य लक्षण हीनश्च पंडितो लोके भावविहीनो धर्मो नूनम हस्यन्ते त्रीण्यपि, मतलब तर्कविहीन वैद्य, लक्षण विहीन पंडित और भाव रहित धर्म यह अवश्य ही जगत में हंसी का पात्र बनते हैं। और सनातन धर्म में तो उन तमाम भावों की भरमार है जो दूसरे धर्मों के अस्तित्व को सहर्ष स्वीकार ही करता है। लेकिन अपने बयान से यहाँ Sadhvi Pragya ने अलग ही लकीर खींचने की कोशिश की है, जिसके बाद विरोधियों के निशाने पर वो बनी हुई हैं। मुसलमानों को पाकिस्तान भेजने के सवाल पर यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष बीवी श्रीनिवास ने ट्वीट कर लिखा, प्रिय मुख्तार अब्बास नकवी जी, क्या इन मोहतरमा के बयान से आप सहमत हैं? आप कब जा रहे हैं दूसरे देश? बयान और राजनीतिक प्रतिक्रियाओं के बरक्स हम ये भूल जाते हैं कि प्रभावशाली नेता तो इस तरह के बयान देकर निकल जाते हैं, मगर इसका प्रभाव नीचे तक पहुंचता है। ऐसे बयानों का दुष्परिणाम क्या होता है अगले कुछ सेकंड्स में आपको पता चलेगा। उसके लिए एक वीडियो आपको देखना पड़ेगा, विचलित करने वाला है, ध्यान दीजिए। एक viral वीडियो में कार की खिड़की से बंदूक का बैरल दिख रहा है, तभी एक बच्चा सड़क के किनारे खड़े होकर इनको देख रहा होता है। बंदूक को बच्चे की तरफ किया जाता है, ये देखो बच्चा भाग जाता है। इसके बाद गाड़ी एक घर के सामने से गुजरती है जहां एक महिला खड़ी है। बंदूक देखकर महिला भी डर जाती है और अंदर चली जाती है। कुछ देर बाद गाड़ी एक दूसरे घर के सामने रुकती है जहां महिलाएं और बच्चे खड़े दिखते हैं। उनकी तरफ भी बंदूक तानी जाती है। उन्हें घर के अंदर जाने के अलावा और कोई दूसरा विकल्प मिलता नहीं। बेचारे अंदर जाते हैं, दरवाजा बंद करते हैं। इस वीडियो पर गौरक्षा दल Haryana Mewat रोड लिखा हुआ था। ये वीडियो कथित रामभक्त नाम से गोपाल ने इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया था। ये वही लड़का है जिसने जामिया मिल्लिया इस्लामिया के सामने सीएए एनआरसी के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे छात्रों पर गोली चलाई थी। उसके बाद उसे धारा 307 यानी कि हत्या की कोशिश के तहत गिरफ्तार किया गया था। उस वक्त वो नाबालिग था, इसलिए उसे 28 दिन बाद जमानत पर छोड़ दिया गया था। जमानत पर होकर इस तरह के काम और उसका भौंडा प्रदर्शन भी Haryana की कानून व्यवस्था को एक सीधी चुनौती है। एक और वीडियो है जिसमें कुछ लोग हाथ में डंडे और पिस्तौल लिए एक युवक को पीट कर गाड़ी में धकेलते हुए नजर आ रहे हैं। युवक जमीन पर पड़ा हुआ और खुद को छोड़ देने की भीख मांगता है। पिस्तौल से लैस लोगों ने उसके उसे हाथ और पैरों से पकड़ा हुआ है। वीडियो को पोस्ट किया गया है जिस पर लिखा है, गौ तस्करों को ले जाते हुए। दो और वीडियो गोरक्षा टीम की तरफ से भी डाले गए जिसमें मारपीट और हिंसा है। ऐसी तस्वीरें देख हम प्रधानमंत्री मोदी का वो बयान याद करते हैं जो 2016 में उन्होंने दिया था। क्या कहा था? गौ भक्त, गौ सेवक और कथित गौरक्षकों के बीच क्या फर्क था वो बता दिया था। कथित गौरक्षकों को लताड़ लगाई थी। प्रधानमंत्री ने तब राज्य सरकारों से कहा था कि गौरक्षा के नाम पर हिंसा करने वालों के लिए एक डॉजियर तैयार किया जाए। पता नहीं हुआ कि नहीं। पांच साल बाद नतीजा ढाक के तीन पात ही है। गोपाल जैसे अतिवादी जमानत पर होकर भी गौरक्षा के नाम पर उत्पात कर रहे हैं, उन पर कोई कार्रवाई भी नहीं हो रही। Twitter पर जब कार्रवाई की मांग उठी तब गोपाल ने अपना इंस्टा अकाउंट प्राइवेट कर लिया। इस पर The Lallantop की टीम ने Mewat के एसपी वरुण सिंगला से बात की। एसपी वरुण सिंगला का कहना है कि उन्हें इस बारे में कोई जानकारी नहीं और ना ही उन्हें इस मामले में कोई शिकायत अभी तक मिली है। सभी viral वीडियोस की जांच की बात भी उनके तरफ से जोड़ी गई।
पुलिस क्या कार्रवाई करती है उस पर हमारी नजर बनी रहेगी, मगर यहाँ एक बात साफ है कि ऊपर के बड़े नेताओं के दिए सांप्रदायिक बयान नीचे तक आते आते ऐसे विभत्स तस्वीरों में बदलते हैं जैसा हमने अभी उदाहरण से आपको दिखाया। उनके मुंह निकले जहरीले बोल गोपाल जैसे अपराधियों की सोच में तब्दील होते हैं। फिर सामने आता है समाज का कुरूप चेहरा जिसमें किसी को इतने बेरहमी से प्रताड़ित किया जाता है। हमारी गो तस्करों से कोई हमदर्दी नहीं, जिसने भी ये अपराध किया उसे कानून संगत कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, दिलवाई भी जानी चाहिए। मगर ये लोग कौन होते हैं जो हथियार हाथ में लिए अपने तरह का इंसाफ करते हैं, सड़कों पर यूं आवारा पशुओं की तरह ही निकलते रहते हैं। वक्त की मांग है कि ऐसे एंटी सोशल एलिमेंट्स पर लगाम लगाई जाए, क्योंकि ये न सिर्फ सामाजिक ताने बाने को तबाह कर रहे हैं बल्कि एक विभेद, एक खाई खोदने का काम भी कर रहे हैं, जो अगर बड़ी होती गई तो उसे पाटने में पुश्तें निकल जाएंगी।